Hello friends, welcome to my YouTube channel Knowledge Hub. दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूं जिसमें आप अपने कंप्यूटर से अपने mobile का व्यू ले सकते हैं। अगर आप अपने किसी फ्रेंड से या रिलेटिव से नंबर ऑफ किलोमीटर्स दूर बैठे हो तो अगर आप उसके mobile का व्यू अपने लैपटॉप पे या अपने mobile पे, mobile to mobile या mobile टू लैपटॉप या लैपटॉप टू mobile, किसी भी डिवाइस से आप उसका व्यू लेना चाहते हो तो वो आप इजीली ले सकते हो। उसके लिए दोस्तों आपको बेसिकली दो चीज़ों की ज़रूरत है। एक तो दोस्तों आपको ज़रूरत है AnyDesk सॉफ्टवेयर की, जो कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो उसका लोगो। दूसरा दोस्तों आपको ज़रूरत है इंटरनेट की। ये दो चीज़ें आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। तो हम अपनी आज की वीडियो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। Let's go. दोस्तों मेरी स्क्रीन पे आप AnyDesk का लोगो देख रहे हो। डबल क्लिक ऑन इट, इसको ओपन किया मैंने अपने पीसी पे। दोस्तों ये उसका जो व्यू है सॉफ्टवेयर का वो यहाँ पे आ गया है। अब दोस्तों इसमें ये जो नाइन डिजिट नंबर है ये एड्रेस है आपके सिस्टम का। अब आप जो भी सिस्टम रिमोटली एक्सेस करना चाहते हो, चाहे किसी का mobile है, अगर mobile एक्सेस करना चाहते हो तो उस mobile में सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा AnyDesk. तो जब आप AnyDesk दोस्तों इंस्टॉल कर लोगे, उसको ओपन करोगे तो वहां पे उसका नाइन डिजिट नंबर होगा। मेरे इस लैपटॉप में nine digit nine digit number दिखा रहा है, तो वहां पे नाइन डिजिट नंबर होगा जहां पे भी आप AnyDesk इंस्टॉल करोगे, चाहे वो किसी का कंप्यूटर है या कोई mobile डिवाइस है, एंड्रॉयड डिवाइस है, वो नंबर यहाँ पे आप एंटर करोगे दोस्तों। जैसे मेरे दूसरे mobile का जो एड्रेस है जिसको मैंने एक्सेस करना है उसका एड्रेस। तो जब ये कनेक्शन होने लगेगा दोस्तों तो mobile पे आपको एक मैसेज आएगा कि इनकमिंग कनेक्शन रिक्वेस्ट। तो आप उसको अगर उधर से एक्सेप्ट कर दोगे और स्टार्ट नाउ कर दोगे तो आपका जो mobile है वो एक्सेस होने लगा है दोस्तों। ये देखिए mobile का व्यू जो है मेरा वो इस पे आ गया है। अब mobile पे आप जो भी चीज शो करना चाहते हो, mobile को आप जैसे ऑपरेट करोगे वैसे ही आपको आपके कंप्यूटर पे या mobile पे वो व्यू यहाँ पे शो होगा दोस्तों। तो आप जो भी चीज चलाओगे वो यहाँ पे शो होगी। अब दोस्तों अगर आप मान लीजिए इस कंप्यूटर से, मैं इस कंप्यूटर से या इस डिवाइस से उस mobile में कोई डाटा कॉपी करना चाहता हूं तो I have to click on this arrow, this arrow.
अब ये दोनों डिवाइसेस आ गई हैं दोस्तों। ये मेरी डिवाइस है दोस्तों, ये कंप्यूटर का मेरा एड्रेस है और ये है मेरा एंड्रॉयड का जो कनेक्ट हुए हुए हैं। अब यहाँ से जैसे ये फाइल मैंने इधर कॉपी करनी है दोस्तों, तो इसको क्लिक करूंगा मैं, राइट क्लिक अपलोड, या फिर इसको सिलेक्ट करिए, अपलोड पे क्लिक कर दीजिए। देखिए दोस्तों इधर वो फाइल आ गई है। तो इसको मैं अभी यहाँ से डिलीट कर देता हूं क्योंकि यहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है दोस्तों। तो इस तरह आप इजीली किसी भी mobile से mobile को या mobile से कंप्यूटर को, कंप्यूटर से mobile को, दो डिवाइसेस को एक्सेस कर सकते हो और अपना जो व्यू है वो शेयर कर सकते हो और प्रेजेंटेशन भी दे सकते हो इससे आप, या अपना कोई डाटा आपने शो करना है mobile का या लैपटॉप का, वो आप दूसरे बंदे को शो कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि फ्यूचर में मेरे आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता रहूं। Thank you very much दोस्तों।